अगर हम भारत का प्राचीन इतिहास देखें तो दुनिया के दूसरे देशों और सभेताओं के मुकाबले भारत काफी पहले से एडवांस था इसी प्रकार भारत के महान वैग्यानिक आर्य भट ने हजारों साल पहले खगोल वैड़्यान के रहस्यों को पूरा खोल कर रख दिया था फिर भी क्यों आर्य भट द्वारा की गई उन खूजों पर कौपर निकस नाम के विदेशी वैग्यानिक का ठपा लगा दिया गया क्यों भारत में किये गए आविशकार भारत के नाम से नहीं दर्ज हो पाते क्या वाकई में आर्य भट ने ही जीरों की खूज की थी या इसके पीछे कोई आउर था भारत के वैग्यानिकों ने हमेशा से अपने आविशकारों द्वारा पूरी दुनिया को चौकाया है चाहे वो स्पेस साइन्स हो या अधर टेक्नोलोजी या एंजिनेरिंग फील्ड भारत में एक से बढ़कर एक आविशकार करने वालों की ना कभी कोई कमी थी ना ही अब बस उस वक्त कमी थी तो इस बात की कि भारतियों ने कभी इन उपलबदियों को दुनिया के सामने हाइलाइट करना नहीं सीखा जिस वज़े से यहां किये गए इन्वेंशन और खोजे यहीं दब कर रह जाती थी या तो विदेशू द्वारा उससे रिलेटेड फॉर्मुले चुरा लिये जाते थे हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि प्रत्वी अपने एक्सिस पर घूमते हुए सूर्य का चक्कर लगाती है जिस कारण दिन और रात होते हैं इसके बाद हमारे जहन में ये सवाल भी उठता है कि इस प्रकार की खोज आखिर सबसे पहले किस ने की थी तो हमें इसका जवाब मिलता है कि इसकी खोज साइंटिस्ट निकोलेस कौपर निकस ने की थी और इसे के साथ इसका पूरा श्वेय कौपर निकस को दिया जाता रहा है लेकिन यहाँ पर हैराने के बात ये है कि कौपर निकस और गेलेलियों का जब जन भी नहीं हुआ था उसके हजारों साल पहले ही आर्य भट ने ये खोज कर डाली थी कि प्रत्वी गोल है और अपनी धूरी यानि एक्सिस पर घूमती है और इसी वच्छे से ही दिन और रात होते हैं उन्होंने अर्थ का डायमीटर एक हजार पचास योजन बताया जो लगभग बारह हजार पात सो किलो मीटर है और सूर्य सिवे भिन ग्रहों के दूरी का जू अनुमान आर्य भट ने हजारों सालों पहले बताया था वो वर्तमान में बताई गई दूरी के बिलकुल अरीब है खगोल विज्ञान के बारे में सबसे पहली बार ये सभी बातें उस जमाने में पता चली जब साइंस और मानव इतना डिवैलप नहीं था जब लोग सिर्फ धरती से नेले आसमान को केवल पेखा करती थे अंतरक्ष में पहुँचना तो एक कल्पना की बात थी सबसे हैर कॉपर निकस जिन्हें पूरी दुम्या एस्टोनोमर मेथमेचिसियन के नाम से ज्रांती है उनके बारे में एक घटना प्रसिद्ध है पंधरे सुदो में जब कॉपर निकस ब्रह्मान्ड विशय पर एक युनिवर्सिटी जहां पर वो पढ़ाते थे अपने एक से बहुत दूर स्थित्तारे ब्रह्मान में जड़ी हुई अवस्था में मौजूद हैं दरसल ये बात तब किया है जब बाकी सभी तरह की कॉपर निकस भी अरस्थू और टॉल्मी के इस अर्थ सेंट्रल मॉडल पर विश्वास करते थे क्योंकि तब ये मॉडल बाइबल क उत्पत्ति की अकॉर्डिन था और इसी लिए ये मॉडल को बाइबल और चर्च द्वारा एकसेप्ट किया जा चुका था इसी लिए अरस्थू और टॉल्मी के इस मॉडल को चुनोती देने का साहस कॉपर निकस सहित किसी में भी नहीं था लेकिन कहीं न कहीं वो पूरे त दरिये सही निशकष प्राप्त करने की कूशिश करते थी लेकिन सच्चाई का पता उन्हें नहीं चल पा रहा था कि आखिर ब्रह्मान के केंदर में है क्या उन्होंने अपने टीचिंग जॉब छोड़ दी और वो एक पादरी बन गए वो अपना अधिकांश समय की डीप स्टेडी की कहा जाता है कि उन्होंने आर्यभट के अने ग्रंथों सहित आर्यभट्यम का भी गहन अध्यन किया और इसके बाद उन्होंने एक न्यू सिंपल मोडल पर विचार करना शुरू किया जो सूर्य केंदरित मोडल संसेंटर्ड मोडल पर आधारित था तब वो इस निशकर्ष पर पहुचे कि सूर्य केंदर में है और बाकी ग्रह प्रत्वी समेच सूर्य का चक्कर लगाते हैं लेकिन सच जानने के बाद भी जिस प्रिकार कॉमर निकस यौरॉप में फेली धर्मानतता के कारण इस कॉंसेप्ट को लोगों के सामें रखने में हिच नामक दो आक्षस हैं इसी लिए तब आरे भट को भी कटू आलोचना का शिकार होना पड़ा शायद इसी लिए उस वक्त उनके द्वारा की गई एस्टोनोमिकल कैकुलेशन्स को सुरक्षित रखने की खोशिश भी रही की गई होगी इसी लिए आरे भट द्वारा लिखे कई सारे अनमोल क्रंथ आज हमारे इस पास अवेलिबल नहीं है ठीक इसी तरह आरे भट द्वारा की गई इस खोश के एक हजार साल बाद निकॉलस कॉपर निकस भी जब इस सिधान्त पर पहुँचे तब वो सूर्य को प्रह्मान के केंदर में बता कर चर्च और धर्म अध और फिजिसिस्ट थे जिनका नाम था जोदार्न ब्रूनो वो तो कॉपर निकस से भी एक कदम आगे थे ब्रूनो बड़े बोल्ड एन रिवुलिशनरी परसन थे उनका विचार था कि प्रत्वी ही नहीं सूर्य भी अपने एक्सिस पर घूमता है सूर्य एक सामान नितारा ह और ब्रह्मान में अंगिनतारे हैं आकाश अनंत है और हमारे सावर मंडल की तरहें अने को और भी सावर मंडल इस ब्रह्मान में मौजूद है ऐसे विचारों के कारण ब्रुनो को काफी विरोध का सामना करना पड़ा उन्हें आठ सारों तक जेल में रहकर कठोर यातनाई सहनी पड़ी फिर भी ब्रुनो ने अपने विचारों के साथ कोई समझाओता नहीं किया इसलिए धर्मिक कठर पंतियों ने ब्रुनो को एक खोटे से बांद कर जिन्दा जला दिया बात साफ थी कि उस वक्त धर्म के आगे सच्चाई दम दोड़ दी थी कुछ ऐसी ही परस्तिती का सामना गेलिलियों ने भी किया खैर हम यहां बात कर रहे हैं आर्य भट के बारी में आर्य भट को आर्य भट प्रत्थन भी कहा जाता है आर्य भट ने अपने ग्रंथ आर्य भट्यम में अपना जन्म स्थान कुसुंपुर और जन्काल शक्संबंत 398 यानी 476 इस वी लिखा लेकिन फिर भी उनके वास्तिविक जन्म स्थान को लेकर विवाद है कुछ सौर्सिस के अकॉर्डिंग आर्य भट का जन्म महाराष्ट्र के अश्मक प्रदेश में हुआ था इसके बाद अश्मक सिनालंदा विश्विविद्याले में शिक्ष्या प्राप्त करने के लिए वो कुसम पुरा आये थे आर्य भट के जन्म से जुड़ी जानकारी उनके ग्रंथ आर्य भट्यम से मिलती है इसी ग्रंथ में उन्होंने लिखा है कि कल्युक के 3600 वर्ष बीच चुके हैं और मेरी आयू इस समय 23 साल की है जब मैं ये ग्रंथ लिख रहा हूँ उनका जुकाव बच्पन से ही आविशकारों और खोजों के प्रती था विद्वान एस पिल्लाई के अनुसार आर्य भट्य विवाहित थे और उनका देवराज नामक एक पुत्र भी था जो खुद भी एक प्रसिद्ध एस्टॉलचर था आर्य भट्य प्राचीन समय के सबसे महान खगोल शास्त्री और गणित तक थे आज भी विग्यानिक उन्हें अपना प्रेरनास त्रोध मानते हैं आर्य भट्य के प्रियासु द्वारा ही खगोल विग्यान को गणित से अलग किया जा सका बीज गणित यानि ऐल्जब्रा में भी सबसे पहला ग्रंत आर्य भट्य ने लिखा उन्होंने सबसे पहले साइन की कोश्टक दिये मैथ के जटिल प्रिश्णों को सरलता से हल करने के लिए उन्होंने ही एक्वेशन का आविशकार किया जो पूरी दुनिया में प्रख्यात हुआ उन्होंने सबसे पहले पाई की की कीमत निश्चित की इनके द्वारा दिया गया गनित जोतिश कारक सिध्धान्त बहुत प्रजलित है आज भी हिंदु पंचांग तैयार करने में इस ग्रंथ की मदद ले जाती है इसके लावा उन्होंने तीन प्रसिद्ध जोतिश क्रंथों की रचना की थी सबसे पहले बात करते हैं आर्य भट्टिय की ये भारत का सरवाधिक प्राचेन जोतिश ग्रंथ है इसमें मैथ फॉर्मूला असको इंक्लूड किया गया है आर्य भट्ट ने इस ग्रंथ को तब लिखा जब वो मातर 23 साल के थे ये एक ऐसी मैथमेटिक्स बुक है जिसे कविता के रूप में लिखा गया है इस किताब में दी गई जानकारी, ज्याद अतर, खगोल, शास्तर और गोली त्रिकोन मती, स्फेरिकल, फिग्रोमेट्रिस रिलेटिट है आरे भट ने अंक गणित, बीजगणित और त्रिकोन मती के 33 नियम दिये आरे भट के इन सिध्धांतों का साथवी सदी में बहुत उप्योग होता था लेकिन अफसूस अब उनके कई उप्योगे ग्रंथ खुचुके है ये खोक ऐसे गए, इसकी किसी के पास कोई जहनकारी नहीं कोलपाद में आरे भट ने सबसे पहले ये सिध्ध किया कि प्रत्वी अपने अक्ष पर घूंती है आरे भट की गणना के अनुसार प्रत्वी की बताई गई परीधी और वस्त्विक परिधी मान से केवल दो प्रतिशत ही कम है अब सवाल ये उठता है कि शुन्य यानी जीरो की खोज किसने की जीरो का इन्वेंशन किसने किया ये आज तक किसी को नहीं पता लेकिन इंडियन मैथमेटिशियन मानते हैं कि जीरो का आविशकार पांचवी शताबदी में आर्य भटने ही किया था चलो मान लिया कि शुन्य का आविशकार पांचवी सदी में आर्य भटने किया तो फिर हजारों वर्ष पहले रावण के दस सिर बिना शुन्य के कैसे गिने गए बिना जीरो के कैसे पता चला की कावराव सो थे इस तरह की जीरो से रिलेटिड और भी कुछ अलग-अलग बाते हैं लेकिन ये भी सच है कि तब जीरो का कोई सिंबल नहीं हुआ करता था कई लोग आरे भट को ही शुन्य का जनक मानते हैं लेकिन कोई सिधांद ना देने के कारण उन्हें शुन्य का मेन इनवेंटर नहीं माना जाता वैसे भारत के ब्रह्म गुप्त ने शुन्य का सिंबल और प्रिंसिपल दिया था और भारत के इस great mathematician and astrologer आरे भट ने शुन्ने का इस्तिमाल किया था आरे भट गुप्त शासक चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य की दर्बार में थे इन्होंने प्रसिद्ध चिकित्सिक धन्वंतरी से शिक्षा प्राप्त की और इनके शिश्य विश्व प्रसिद्ध खगोलविद वराह मेर थे राजा बुद्ध गुप्त के समय आरे भटियम नामक इनका ग्रंथ बहुत प्रसिद्ध हुआ उस ग्रंत के प्रसिद्धी के चलते बुद्ध गुप्त ने इनको नालंदा विश्विद्याले का कुलपती बना दिया बुद्ध गुप्त धर्म से बौध था इसे लिए उसने नालंदा विश्विद्याले की प्रसिद्धी के लिए बहुत प्रियास किया इस महान और सबसे पुराने विश्व विद्याले की स्थापना गुप्त काल में कुमार गुप्त द्वारा की गई अब बात करते हैं आर्य भट द्वारा की गई खोजों के बारे में आर्य भट ने सबसे पहले बताया था कि अर्थ का एक रोटेशन 23 गंटे 56 मिनट और 4 सेकंड का होता है उन्होंने ही पूरे विश्व को बताया कि चंद्रमा प्रत्वी की परिक्रमा करता है आर्य भट ने सबसे पहले नौग्रह की स्थी का पता लगाया और बताया कि सभी नौग्रहे सूर्य की परिक्रमा करते हैं सूर्य और चंद्रगहन कैसे होता है इस बात के जानकारी भी आर्य भट ने ही दी पूरे विश्व को तब ये नहीं पता था कि एक वर्ष में कितने दिन होते हैं तब आर्य भट ने ही बताया कि एक वर्ष में पूरे 365 दिन होते हैं। आर्य भट ने ही सबसे पहले लोगों को बताया कि प्रत्वी सपाट नहीं बलकि गोलाकार है। आर्य भट एक ऐसे गणितग्य थे जिन्होंने डेसिमल लंबर सिस्टम का निर्बान किया। उन्होंने बिहार की तरेगानाक्षेत्र में एक सूर्य मंदिर में निर्क्षन साला की स्थावना की। आज पूरे विश्व में पढ़ाया जाने वाला च्रिग्नोमेट्री की खूज आर्य भट ने ही की। आर्य भट ने अपने ग्रंथ गनिता पाद में अरिथमेटिक, एलजब्रा और लाइन मैच से लोगों को परिश्चित कराया। आर्य भट ने प्रत्वे की आकशन शक्ति के विशे में भी बताया था। इससे पता चलता है कि वो न्यूटन से काफी पहले से ही लोओ अफ ग्रेविटी से परिच्चित थे। डी ए स्मिट जैसे मैथमेटिसियन के अनुसार आर्य भट की मृत्यू चोहत्तर वर्ष के आयू में 550 ईस्वी में हुई थी। आर्य भट के दिये गए सभी सिध्धान्त हम भारत वास्यों के लिए बहुती गर्व का विशे है। इसलिए भारत सरकार ने उन्हें सम्मान देने के लिए अपना पहला उपग्र है। 19 अप्रेल 1975 को स्पेस में भेचा जिसका नाम आर्य भट रखा। इस रो द्वारा प्रत्वी के स्ट्रेटोस्फियर वायुमंडल में कुछ बैक्टीरिया की खोच की गई जिसमें से एक प्रजाते का नाम बैसिलस आर्य भट रखा गया। भारत के नैनिताल में एक साइन्टिफिक इंस्टिजूट का नाम आर्य भट प्रेक्षन विज्ञान अनुसंदान संस्थान रखा गया है। विश्व प्रसिद्ध मशूर गणितग्य आर्य भट का सम्मान देश ही नहीं बलकि विदेशों में भी किया गया है। इसलिए वर्ष 1976 में इंटरनेशनल ओगनाइजेशन युनेसको के द्वारा आर्य भट की पंध्रसोवी जैनती का आयोचन किया गया था। आर्य भट की खोच प्राचीन परंपरा और पुरानों के विरुद्ध थी लेकिन वराह मेहिर ब्रह्मुगुप्त ने भी इसकी कटू आलोचना की। लेकिन आर्य भट अपने सिध्धानतों पर अडिग रहे। हजारों साल बाद सूरहसो के दशक गैलीलियर ने जब टेलिसकोप का आविशकार किया तो आर्य भट की निकाले गए सभी निशकर्ष बिलकुल सही साबित हुए। अगर आर्य भट ने ये महतुपून खोजे नहीं की होती तो आज पूरी विश्व का विज्ञान बहुत पीछे होता। आज पूरी संसार में इस भारतिय प्राचीन विज्ञानिक का बोल बाला है क्योंकि इसने दुनिया को बहुत कुछ दिया है। अगर भारत के इस महान विज्ञानिक आरिभट ने ये सभी महतुपून खोजी नहीं की होती तो आज पूरी दुनिया ना तो इतनी विकसित होती और ना ही हम मोडन टेक्निक्स का इस्तिमाल कर पाते। दुनिया ने भी इस बात को वास्तों में स्विकारा है। अभी भी विज्ञान के क्षित्र में भारत कई ऐसे विकसित देशों से बहुत आगे है। लेकिन दुख की बात ये है कि हमें हमारी बहुत से अप्लद्यों का क्रेडिट अब तक नहीं मिल पाया है।